Bollywood Actress अपनी खूबसूरत ही और ग्लैमरस लुक की बदौलत करोड़ दिलों पर राज करती है। हालांकि Bollywood की इन हसीनाओं और सुंदर बनाने के लिए उनके मेकअप आर्टिस्ट दिन रात मेहनत करते हैं। बड़े पर्दे से लेकर पार्टी और इवेंट्स में शरीफ होने से पहले अक्सर यह एक्ट्रेसेस मेकअप किट पर चीआरएच जाती है। वैसे कई बार इन्हें बिना मेकअप के पहचान पाना थोड़ा मुश्किल होता है। कई मौकों पर यह एक्ट्रेसेस विदाउट मेकअप कैमरे में कैद होकर अपने फैंस को हैरान कर चुकी है। मौनी राय इच्छाधारी नागिन है, वरना यह तो प्लास्टिक सर्जरी से भी पॉसिबल नहीं है ना। पर सोचो आखिर क्यों लोग अपने शरीर के साथ ऐसा खिलवाड़ करते हैं। कहानी ऐसा तो नहीं कि उनके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं बचता। जैसे कि यही देख लो, अब ये कौन है ये श्रुति हसन जैसी क्यूट एक्ट्रेस को भी एक ज़माने में लोग मर्दानी सूरत वाली बोला करते थे और उससे परेशान होकर उसने इतनी सर्जरीज करवाई थी। श्रुति हसन ने तो हमेशा अपनी प्लास्टिक सर्जरी को खुलेआम एक्सेप्ट किया है, पर हर कोई श्रुति हसन जैसा नहीं होता। एग्जाम्पल है जाह्नवी कपूर और उसकी बहन खुशी कपूर। इनकी तरह और कौन कौन सी सेलिब्रिटीज़ है जिनकी ब्यूटी में प्लास्टिक सर्जरी का हाथ है, चलिए देखते हैं। नंबर वन मौनी रॉय।
नहीं नहीं नहीं, नहीं साळुंखे यहाँ कुछ तो गड़बड़ है जरूर कोई ना कोई गड़बड़।
हारमोनी की फोटो गवाह है कि कैसे उसने अपने चेहरे को कटवा कटवा के फाइनल लुक पाया है। गौर से देख रहे हो ना, ये इंजेक्शन से full hot screen lightening treatment, ना कि प्लास्टिक सर्जरी और बॉटल्स पर। ये तो शुरुआत है। उसने फेस अपने प्लांट सर्जरी भी की है, हालांकि उसने कभी एक्सेप्ट नहीं किया। लेकिन अगर यह प्लास्टिक सर्जरी का जादू नहीं तो क्या जो वह आज भी इतनी यंग दिखती है और जहां टीवी एक्ट्रेस का कैरियर इंडस्ट्री में आते ही खत्म हो जाता है, वही मनी इंडस्ट्री में 20 साल बीतर चुकी है। फिर भी कभी बहुत ही से लेकर देवों के देव महादेव तक और नागिन से लेकर ब्रह्मास्त्र तक में कम की धमाल एक्टिंग करने वाली यह एक्ट्रेस है। नंबर दो kajol आपको बता आखिरी बार वे में नजर आई थी। फिलहाल वह अपने बच्चों की परवरिश में काफ़ी बिजी है। आपको बता दें कि kajol बिना मेकअप के काफ़ी अलग नजर आती है। नंबर तीन श्रुति हसन, मर्दाना चेहरा, अपनों से अलग वेस्टर्न और शाह फीचर वाला चेहरा। अगर ऐसी बातें किसी लड़की को सनी पड़े तो उसे पर क्या बीतेगी, उसका कॉन्फिडेंस छत से टूटे जाएगा। और ऐसा ही हुआ था चाचा चार हीरो की बेटी श्रुति हसन के साथ। उसके लक्ष्य की एक तरफ प्रोड्यूसर उसे फिल्म देने से इनकार कर रहे द और दूसरी तरफ उसे प्लास्टिक सर्जरी करवा लेने की सलाह दे रहे द। और एक दिन श्रुति ने प्लास्टिक सर्ज करवा ली, लेकिन लोगों ने उसकी लिप सर्जरी और नो सर्जरी के बाद उसेल करना शुरू कर दिया। इस बात से होकर उसने भी मीडिया के सामने प्लास्टिक सर्जरी की बात को मान लिया कि उन्होंने कभी प्लास्टिक सर्जरी नहीं की। वह सरासर झूठ बोलती है और ये तो कोई शर्म आने वाली बात नहीं है। जैसे आप अपने को कलर करते हो, ब्लू लेंस लगाते हो और फेस ब्लीच करते।